आज मैं बनाने वाली हूँ एक side table उसके लिए जहां पर मैं जे box यूज़ कर रही हूँ इसमें photo frame आया था तो आप जे box free है मैं उसको यूज़ कर रही हूँ उसके साथ मैं जे यूज़ कर रही हूँ ट्राइपॉड का box जो camera stand का box होता है वो यूज़ करूँगी इन दोनों के निकाल लूँगी चारो side पर center पर राख कर मैं ऐसे pen pencil के साथ 4 sides पर निशान लगा लूँगी जे बिलकुल हमें center में रखना है 4 side पर देखना है center में हो तो फिर हम ऐसे 4 sides पर निशान लगाएंगे तो अब ऐसे मैंने निशान लगा लाँ तो मैं ऐसे इसे काट दूँगी ल चांस ना रहे, इसलिए मैं चारो साइट्स पर टेप लगा रही हूँ, तो अब मैं कटर के साथ, जो मैंने पहली निशान लगाया हुआ है, उसको काड़ लूँगी, ऐसे हम बिलकु निशान के उपर उपर काटेंगे, तो ऐसे मैंने काट लिया, सारे निशान के उपर, तो अब मैं जो लंबे वाला बॉक्स लिया हुआ, उसको बीच डाल का देख लूँगी, कि जो मैंने काटा है, वो बिलकुल ठीक काटा गया है, तो अब मैंने चेक कर लिया है वो बिल्कुल ठीक काटा गया तो मैं उसको एक बार निकालती हूँ बार तो जहाँ पर मैं ले रही हूँ छोटे-छोटे कार्डबोर के पीस तो इनको ऐसे फोल्ड करती जाओंगी तो ऐसे मैं cardboard के जो शोड़े piece ले हैं उनको fold करके ऐसे box के बीच डालती जाओंगी ऐसे मैं काफी piece cardboard के मैंने लिए है जिनको मैं ऐसे fold करके ऐसे box के बीच डालती जाओंगी उनको set करती जाओंगी तब तक जो box खाली है वो पूरी तरह फिल हो जाए हमें पूरी तरह नीचे का box फिल करना है क्योंकि उसमें कोई खाली पानना रहे ऐसे हम cardboard के छोट-छोटे piece के साथ उसे पूरा फिल कर देंगे चारो side पर हम जे piece डालेंगे ऐसा करने से जे box नीचे से hard हो जाएगा तो अब उसके ऊपर मैं डार रही हूँ फैविकोल जो बीच हमने काटा है वहाँ पर मैंने नीचे फैविकोल डाल दिया तो आप side पर मैं ऐसे साथ साथ में glue gun भी use करूँगी तो अब जो हमने लंबे वाला box लिया हुआ है उसके उपर भी मैं glue gun के साथ glue लगा रही हूँ तो अब उसको नीचे मैं set कर दूँगी जहां पर हमने काटा हुआ है उसके बीच डाल कर थोड़ी दिर हम ऐसे से पकड़का रखेंगे जह set हो जाए तो अब फिर उपर भी set करने के बाद नीचे वो fix हो चुका है तो उपर भी जो sides है वहाँ पर भी मैं glue gun के साथ glue लगा रही हूँ क्योंकि वो proper तरीके से और set हो जाए fix हो जाए वहाँ पर तो अब glue gun लगाने के बाद मैं एक बर फिर इसके उपर tape लगा रही हूँ इसे और पका कर रही हूँ tape लगा रही हूँ चारो sides पर मैंने ऐसे tape लगा दी फिर तो अब चारो sides पर tape लगाने के बाद मैं जहां पर ले रही हूँ जो paper होता है चिपकाने वाला वो use का रही हूँ जहां पर मैं यह wooden type paper लिया हुआ है वो तो उसको ऐसे मैं set करूँगी मैंने काड लिया है उसके size के cording जितना भी लंबा box था उसका पहले measurement किया हुआ है मैंने उसके cording मैंने काटा हूँ तो अब ऐसे मैं नीचे से paper को किसकाती जाओंगी और जो उपर वाला paper है उसे मैं set करती जाओंगी box के उपर यह हमें करते time थोड़ा ध्यान से करना पड़ता है नीचे से हम थोड़ा थोड़ा paper किसकाएंगे एक बार जादा paper ने किसकाएंगे अगर हमने एक बार जादा paper अतार दिया नीचे वाला तो उपर बबल्स आ जाएंगे जहां पेपर लगा रहे हैं उसमें वाल आ जाएंगे तो हमें वो ना ही तो वाल चाहिए ना बबल चाहिए अगर बबल्स हो जावाल हो तो वो paper शो हो तो बिल्कुल जे साफ पेपर लगेगा, इसमें कोई बबल्स नहीं आएंगे, कोई वल नहीं रहेगा, ऐसे मैं सारा सेट कर लूँगी, ऐसे मैंने सारी चारो साइट्स पर लगा लिया, जो बाकी बचा उसको मैंने ऐसे फोल्ड कर दिया, तो अब जहां पर मुझे जो टेबल बनाने के लिए उपर चाहिए, उसके लिए मैंने दो कार्ड बोर के पीस काटे हुए है, जे फोटी बाई फोटी के मैंने इन दोनों पीस लिए हुए है, तो अब मैं ऐसे एक कार्ड बोर का पीस ले रही है, इसके उपर मैंने जो टेबल हुआ ऐसे stone है मेरे पास ऐसे काफी सारे मैंने stone लिए हुए हैं तो जे मैं table का जो हमने stand बनाया उसके बीच डालने वाली हूँ तो अब ऐसे मैं polythin को cover का दूँगी side पर और उसके ऊपर table लगा दूँगी जे tape मैं इसलिए लगा रही हूँ जब कभी हम table को उठाएं तो उसक के बीच मैं जो stone fix किये हैं उनको डाल दूँगी ऐसे मैं पूरा नीचे तक पचा दूँगी उनको बिल्कुल नीचे पहुंच जाए हूँ तो अब मैं लेती हूँ जो cardboard के दो मैंने piece लियो है उसका एक piece जो मैंने 20 से काटा हुआ है उसको लेती हूँ पहले अब ऐसे उसको लंबे वाले box में निकाल कर मैंने ऐसे अब उपर से खोल लिया अब इसे fix करने के लिए मैं फिर से glue gun लगा रही हूँ जहां पर ऐसे चारो sides पर मैं glue gun के साथ इसे fix कर दूँगी तो अब चारो sides से मुझे करने के बाद जो आ इसका जहां जहीं बॉक्स होता है जो खुलने के piece होते है इनको भी मैं ऐसे जहां पर attach कर दूँगी glue gun के साथ झारो पर पेस मैंने टेब होँगी तो अब टेब लगाने के बाद ऐसे मैंने चोटे चोटे चार कार्ड बोर्ड के और पीस लिए हुए उनको चारे कॉर्णर पर सेट करूंगी जो मैं इसलिए का रही हैं जो हमने बीच में जे पीस चिपकाई हुए हैं वो बीच से उचे हो गया है तो उपर वाला जो हम कार्ड बोर्ड का पीस चिपकाएंगे डिचे टेबल बनाने के लिए वो अच्छी तरह फिक्स होगा अगर मैं जे चारो कौर्णर पर चोटे पीस नहीं देती हैं तो इसलिए मैं जे चारो चोटे पीस लगा रही हूँ ग्लू गन के साथ ऐसे चारो कौर्णर पर चिपकादूँगी क्योंकि वो सेम हो जाएगा जगर हम चार पीस लगाते हैं तो तो अब ऐसे मैं फिर से फैवी को लड़ा रही हूँ तो अब जो second हमने cardboard का piece काटा हुआ उस पर ऐसे मैं glue gun के साथ glue लगाऊंगी और इसे set कर दूँगी उपर जो हम table बना रहे हैं पहले जो हमने set किया हुआ है उसके उपर तो अब जहाँ पर मैंने इसके cording फिर से वो ही paper काटा हुआ है तो ऐसे मैं इसको set करती जाओंगी लगाती जाओंगी जे paper जो लगाना है जे हमें जुरूर दियान से लगाना है दीरे दीरे लगाना है क्योंकि इसमें कोई bubbles बढ़ा नहीं आने चाहिए तो ऐसे मैं उपर set करने के बाद मैंने इतना paper बढ़ा कर काटा हुआ कि नीचे की और चारो sides पर बढ़कर नीचे हम fold कर लेंगे इसे देख से हो जाए तो अब मैं जो नीचे की साइड रहा गया paper वहां पर भी paper लगा दूँगी ऐसे तो अब मैंने नीचे भी paper लगा दिया तो ऐसे जो नीचे हम stand बनाया हुआ है जो photo frame लगा बॉक्स लगा हुआ है उस पर मेरा paper रहा गया था आप मैं नीचे भी paper लगा देत तो ऐसे मेरा टोटली जिस साइटेबल बन कर त्यार हो चुका है तो आप देख सकते हैं जिस फाइनल लुक इस साइटेबल की कैसा लग रहा है तो आप साब को रेक्वेस्ट है कि अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज इसे लाइक, शेर, कमेंट करना मत भूलिए and अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब में किया तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में जो bell button है प्लीज उसको भी जरूर प्रेस कीजिए तहां जो आपको next मेरी वीडियो की notification मिल सके और प्रेस की जर्बस की आपकोर एगार क्से बद्सक्तार है